हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है सबके? मैं अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ और आई होप आप सब भी ठीक होंगे। हमारी तरफ जो रसानों वाला कमर्शियल सेंटर है ना, उसके बाहर ये फ्लावर्स वाले शॉप है इतनी बड़ी और उसके बाहर उन्होंने ना ये स्टॉल लगाए होते हैं छोटे छोटे इतने कोई क्यूट लगते हैं नहीं ये देखने में छोटे फ्लावर्स और छोटे छोटे पॉट्स बने होते हैं। तो उसके अंदर जो भी आपको पसंद हो, होते तो ये काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव है। यहाँ तो चाहे छोटे घर हों, बड़े घर हों, लोगों ने अपनी बालकनियाँ काफ़ी ज़्यादा डेकोरेट की होती हैं। हमारे घर के बिल्कुल सामने वाले जो है ना, वो एक ओल्ड लेडी हैं, उन्होंने इतनी शानदार अपनी बालकनी बनाई है ना, वो भी मैं किसी दिन आपके साथ शेयर करूँगी। मार्केट में हमें आज कोई इतना लंबा चौड़ा काम नहीं था, बस एक दो चीज़ें लेनी थी तो हम लोग इधर रसानों वाले कमर्शियल सेंटर आ गए और अपना काम किया और जल्दी से बाहर आ गए। इतनी रोशनी में औरतों का माल और बाज़ार से वापस आना हैरानगी की बात ही होती है। लेकिन ये था कि मुझे इतना कोई लंबा चौड़ा काम नहीं था, मैंने एक दो काम बस सोचा हुआ था वो किया और जल्दी से फिर हम लोग आ गए। और उसके बाद ये नेक्स्ट डे का है, नेक्स्ट डे मैंने बनाना था Gajarka Halwa। हाँ, गाजरें थी पड़ी हुई तो मैंने कहा चलें इसका हलवा बना लेते हैं। गाजर के अंदर मैंने थोड़ा सा दूध डाला है और उसे बॉयल कर रख रख दिया ना, कुकर की एक दो सीटी होगी तो उसे खोल लूँगी। उससे ये होता है कि टाइम भी बच जाता है और आपको गाजर वगैरह कद्दूकश वगैरह करने भी कोई नहीं पड़ती ना। वैसे तो मेरे पास मशीनें वगैरह हैं, उससे ईज़िली हो जाता है, लेकिन फिर भी मैंने ये वाली जो है ना, ये सबसे ईज़ी वाली टेक्निक है। गाजरों को बॉयल करें अच्छे से और ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता। चाहे तो दूध डाल लें, चाहे आप इसके अंदर पानी डाल लें और मैशर से मैश कर लें। और दूसरी तरफ मैं खोया बना रही हूँ ये, क्योंकि यहाँ खोया वगैरह इस तरह की चीज़ें तो इतनी कोई ख़ास मिलती नहीं है, तो जिसकी वजह से खोया इस तरह की चीज़ें जो है ना वो घर ही बनानी पड़ती हैं। तो खोया बना रही हूँ जिसके लिए मुझे कंडेंस मिल्क भी चाहिए था और साथ में जो खुश्क दूध होता है ना वो भी मेरे पास था पड़ा हुआ, तो फिर मैंने खुश्क दूध भी काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल किया, वरना मैं कंडेंस मिल्क इसके अंदर ना दो तीन पैक जो होते हैं ना वो मैं डाल लेती हूँ, उससे भी काफ़ी ज़्यादा ये होता है कि ज़्यादा दूध को पकाना नहीं पड़ता। पाकिस्तान वाली जो सुर्ख गाजरें होती हैं ना उनका तो कोई मुकाबला नहीं है, वो तो इतनी इस तरह की चीज़ों में याद आती है ना। बाकी जो गाजरें घर में बनाते हैं ना हंडिया वगैरह के लिए, उसमें कोई इतना ख़ास फ़र्क नहीं लगता, लेकिन गजरेला और जो बनाते हैं ना ये वाली खुश्क गाजरें, तो इनमें तो बहुत ज़्यादा महसूस होता है ना, अजीब सी इनकी शक्ल निकल आती है ऑरेंज और ऑरेंज ना ख़ास तौर पे पक पक के और भी अजीब अजीब हो जाती हैं। खुश्क दूध का पैकेट भी मेरे पास पड़ा हुआ था, मेरे हस्बैंड चाय वगैरह के अंदर ना डाल के शौक से पीते थे, गहरी चाय बनाते थे उसके अंदर भी वो एक्स्ट्रा खुश्क दूध ना अंदर डाल के पीते थे। लेकिन अभी ये है कि वो दूध वगैरह इस तरह ना दूध शुध दूसरा तो पी लेते हैं, उन्होंने चाय चीनी इस तरह की चीज़ें बिल्कुल भी छोड़ी हुई हैं। तकरीबन दो माह हो गए उन्होंने चीनी किसी चीज़ किसी भी किस्म की चीज़ में ना उन्होंने चखी भी नहीं है। तो मैंने ये बना लिया था, उन्होंने कहा तुमने <laughs> बना तो लिया लेकिन मैं थोड़ा सा बस चखूँगा, खाना नहीं है, क्योंकि मैंने कहा देखते हैं ना अगर आपने डाइट वगैरह से बिल्कुल शुगर ख़त्म की जाए तो फिर क्या उसके रिज़ल्ट निकलते हैं। तो उन्हें तकरीबन दो माह हो गए हैं माशाल्लाह माशाल्लाह उन्होंने ना बिल्कुल चीनी छोड़ी हुई है हर चीज़ में, सिर्फ मीठे की शक्ल में जो होती हैं ना फ्रूट्स वगैरह या डेट्स वगैरह, इन चीज़ों में वो खा रहे हैं। बाकी किसी किस्म की उन्होंने चीनी भी ना, हर किस्म की उन्होंने चीनी छोड़ी हुई है, जिसकी वजह से वो चाय शाय ये वाली चीज़ें छोड़ रहे हैं। तो दूध पड़ा हुआ था तो मैंने कहा इसको तो किसी काम लगाएँ। जो पाकिस्तान से खोया मिलता है ना, वो तो वो उसकी शेप बिल्कुल भी नहीं बनती। तो ये होता है कि फिर भी थोड़ा सा ना अच्छा लगता है उसका इसका जायका ना काफ़ी अच्छा बन जाता है। गजरेला दूध वगैरह को ज़्यादा पकाना नहीं पड़ता। मुझे तो ये इज़ी लगता है। वैसे अगर दूध को बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है, चार पाँच घंटे तो दूध को गहरे करते रहें, उसके बाद फिर ये गाजरें बनती हैं। तो मुझे ये इज़ी लगता है, मैं पहले ये वाला थोड़ा सा खोया वगैरह बना लेती हूँ, उसके बाद फिर उसके अंदर गाजरें डाल के तो फिर आसानी हो जाती है। अब दूसरी तरफ गाजरें भी मेरी हो गई हैं तकरीबन, तो उनका भी मैंने खोल लिया, खुश ठंडी कर ली हैं अच्छे से और उन्हें मैंने मैश कर लिया है। अब मैंने ना वो जो बनाया था ना खोया, उसे अलग से निकाल दिया, गाजरें अंदर डाली हैं और दूध डाला है दो तीन पैकेट, और वो मुझसे ना क्लिप मिस हो गया, वो मैंने देखा काफ़ी ढूंढा, कोई नहीं मुझे मिला। ये अब दूध इसके अंदर जो डाला था ना, वो तकरीबन एक घंटे के अंदर अंदर ये खुश्क हो गया। उसके अंदर मैं अब डाल रही हूँ देसी घी भी मैंने डाला है, मक्खन भी मैंने डाल रही हूँ। देसी घी जितना है था ना वो मैंने डाल लिया। इस तरह की शीशे की छोटी छोटी बाटल्स जो होती हैं ना, वो मैं संभाल के रख लेती हूँ। इसके अंदर मैं छोटे छोटे ना देसी घी और इस तरह की चीज़ें डाल के सील पैक करके रख देती हूँ, ताकि जो इस्तेमाल में आए तो फिर वही खुले चीज़। अब इसे 10-15 मिनट भून लूँगी अच्छे से और उसके ऊपर गार्निशिंग के लिए जो भी चीज़ें अवेलेबल हो आपके पास, नट्स वगैरह जो भी हो ना, वो शामिल कर दूँगी। थोड़े थोड़े मैंने क्लिप्स बनाए हुए थे, वो आपके साथ शेयर कर रही हूँ। ये शाम को मैंने चाय बनाई थी और साथ में ड्रामा लगाया हुआ था और मुझे इस इनके ऊपर अलग से नट्स वगैरह डाल के खाने क्रंची इतने कोई मज़े के लगते हैं ना। मैंने नट्स को ना अलग से भून के रखा होता है, उससे ये होता है कि काफ़ी ज़्यादा ना वो क्रंची हो जाते हैं। इस तरह की चीज़ों में काफ़ी मज़े की लगती हैं। सीज़न तो जा रहा है, हमने कहा चले मीठे शीठे इस तरह की जो चीज़ें हैं ना उनको भी एक दो दफ़ा ट्राई कर लेना चाहिए। एक दफ़ा मैंने पहले बनाया था और एक दफ़ा अभी बनाया है। इस तरह की चीज़ें जो है ना, पाकिस्तान तो ये होता है बंदा किसी भी शॉप से आसानी से ले लेता है या घर में भी बनाए ना, ज़्यादा खुली खुली ज़्यादा चीज़ें बनाता है इस तरह की। और यहाँ ये होता है कि एक दो ही जी तो हम लोग होते हैं खाने वाले, तो वो भी नखरे करते हैं, हमने भी नहीं खाना, हमने भी नहीं खाना, जिसकी वजह से हमें ये थोड़ी थोड़ी चीज़ें बनानी पड़ती हैं। और एक से दो दिन किसी भी चीज़ को हो जाए ना, बेटे को दूँ या किस हस्बैंड को या किसी को भी दूँ ना, तो बेटे को ख़ास तौर पे दूँ ना, तो वो कहता है कल की बनी हुई चीज़ है। चलें जी, उसके बाद बारी आ जाती है लॉन्ड्री की। जा तो मैं अकेली रही थी, लेकिन हस्बैंड जल्दी आ गए थे, तो मैंने कहा चलें आप हमें साथ लेके जाएं। हमारे जो घर के नज़दीक है ना वो छोटी छोटी मशीन्स हैं और ये थोड़ा मुझे दूर जाना पड़ना था। वैसे भी मैं वेट ही कर रही थी हस्बैंड का, मैंने कहा चीज़ें शीज़ें बना के रख लेती हूँ, जब आएंगे ना बाहर से उन्हें कहूँगी कि आप लोग हमें ज़रा छोड़ आएँ, क्योंकि कंबल वगैरह इस तरह की बड़ी चीज़ें डालनी हो तो फिर मुझे ऐसे होता है कि हस्बैंड साथ ही हो तो फिर अच्छी बात है।
ये वाली जो लॉन्ड्री है ना, ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। इस, इसकी ड्राई काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। ख़ास तौर पे इतनी अच्छी ड्राई करते हैं ना, जो घर के नज़दीक है ना, वो ड्राई इतनी अच्छी नहीं करते कपड़े को, ज़रा गीले गीले रहते हैं उससे। तो मैंने कहा चलें इधर से करवा लेते हैं, क्योंकि कंबल वगैरह फिर ये होगा हीटरों के ऊपर, फिर मुझे डालने पड़ेंगे ना। या ये दो दफ़ा हमने ड्राई कर लिया था। आयशा भी हमारे साथ आई हुई थी तो आयशा को हमने कहा, तुम ना ऐसे हमें, हम ना ऐसे करते हैं, तुम्हें एक मशीन के अंदर डालते हैं और तुम्हारी भी अच्छे से धुलाई हो जाएगी ना। पहले तो वो <laughs> रोती रही है कि मैंने नहीं मैंने नहीं धुलाई करनी है अपनी। तो फिर एंड पे ये हुआ कि वो बात मान गई, चले ठीक है ना, एक बस मुझे चक्कर लगवाना ज़्यादा नहीं लगवाने आप लोगों ने। ये जो हमारा पुराना घर था ना, बिल्कुल जो स्टार्ट में हम लोग आए थे ना, तकरीबन दस ग्यारह साल पहले जब हम लोग आए थे ना तो उस घर के बिल्कुल नज़दीक थी ये लॉन्ड्री। ये मैं पहले ना अकेले भी आ जाती थी, लेकिन अभी जो हमारा घर है ना, उससे काफ़ी ज़्यादा ये दूर है। दो स्टॉप बनते हैं बस के तो फिर आया जाता है। तो हम लोग टाइमिंग लगा के ना तो पार्क में चले गए थे और बस पार्क में गए तो हमें ये याद आ रहा था कि दस साल ऐसे गुजरे हैं ना, पता भी नहीं चला। बेटा छोटा सा था और वो इतने शौक़ से इस पार्क में आया करता था ना। टाइम इतनी जल्दी गुजर जाता है और कभी कभी तो ऐसा लगता है कि एक दिन गुजारना भी इतना कोई लंबा हो जाता है ना, इतना मुश्किल लगता है। मैं और मेरे हस्बैंड बातें कर रहे थे कि हम लोग ना, मैं अकेली आ जाती थी और मेरा बेटा साथ होता था ना तो कपड़े मशीन के अंदर डालते थे और उसके आगे ना बुक्स वगैरह पड़ी होती हैं और कलरिंग के लिए भी पड़ी होती हैं तो उज़ैर बैठ के इधर ही आराम से कलर वगैरह करता रहता था। तो आयशा कह रही थी हाँ हाँ आयशा भी साथ साथ ना वो कह रही थी हाँ मैं भी आती थी, मैं भी ऐसे करती थी। हमने कहा, तुम तो उस वक्त थी ही नहीं। तो उसे इतना इस बात पे गुस्सा आ रहा था ना, मैं क्यों नहीं थी, मैं क्यों नहीं थी, हर बात आप उज़ैर की क्यों याद कर रही हैं? अल्लाह ताला हम सबको हासदों के शर से, बुरे लोगों से, बीमारियों से बचा के रखे और अल्लाह ताला हमारे रिज़्क में और हमारे वक्त में बरकत अता फ़रमाए। चलें जी, आप मुझे दें इजाज़त नेक्स्ट किसी व्लॉग तक और लाइक, सब्सक्राइब और प्यारा सा कमेंट करना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।